धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। मैं विनोद इंसा, ब्लॉक फेफाना, नोहर राजस्थान से बोल रहा हूँ। मैंने चालीस साल पहले परमपिता शास्त्र नाम जी महाराज से नाम की अनमोल दात प्राप्त की। मैं ग्रीनेस का मेंबर हूँ। सन निन्यानवे से 2004 तक ढाणी गोपाल भुन्ना बतौर भंगीदास की सेवा की। मैंने दरबार के अलावा और किसी में विश्वास नहीं किया। हमारा मालिक गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा ही हैं। इनके अलावा हमने कहीं सिर झुकाने की सोची भी नहीं। अतः मैं दावे के साथ कह सकता हूँ या कहता हूँ कि बरनावा आश्रम यूपी में आने वाला जो शख्स है, वो हुजूर पिताजी का बहरूपिया है। वो पग पग पर गलती कर रहा है। हमारे पिताजी ऐसे नहीं थे। उसके पैरों की लंबाई, हाथों के अंगुलियों की लंबाई और वो अपने मुख से कह रहा है कि हमारी हमारी हाइट बढ़ गई। ऐसा प्रकृति के विरुद्ध संत कभी नहीं करते। रूहानियत की दृष्टि से देखा जाए तो उसको राम नाम की एक भी बात ढंग से बतानी नहीं आती। यह तो कर्मकांड की ओर धकेल रहा है। दिए लगाना, हिंदू धर्म को मानना, जबकि संतों की दृष्टि से सभी धर्म एक समान होते हैं और पाखंडवाद से बाहर निकालते हैं। तभी तो वो संत की श्रेणी में आते हैं। अतः साध संगत जी, सोचने वाली बात है कि हमारे पिताजी आएँगे तो क्या हम पीछे थोड़ी हटेंगे। हमने खूब बढ़ चढ़ के दरबार में सेवा की है। हमारा पूरा परिवार सच्चे सौदे डेरे को मानता है। इसके अलावा हम ना कभी गए, ना किसी की कल्पना की। अतः हम सभी को ये बात सोचनी चाहिए कि हुजूर पिताजी पर लगे हुए केस मुकदमे बेबुनियाद मिथ्या हैं। अतः जिम्मेवारों जब जब भी हमारे घर आए तो हमें एक ही सवाल करना चाहिए कि हमारे केसों का क्या हुआ, हमारे पिताजी पर लगे हुए आरोप हाई कोर्ट में क्यों नहीं खुल रहे। अतः जिम्मेवार इस बात से बार बार कन्नी कतरा रहे हैं तथा नए भंगीदासों और पुराने प्रेमियों को पैंतालीस और पिचासी मेंबर बना के हमारे घर भेज रहे हैं। वो खुद आगे नहीं आ रहे क्योंकि उनके पास केसों के बारे में कोई जवाब नहीं है और ना ही वो जवाब देना चाहते हैं।
पैसे और माया के अलावा वो कोई भी बात नहीं करते। झूठे करिश्मे सुनाते हैं और प्रसाद, मंत्रा हुआ प्रसाद दे करके हमें चले जाते हैं, जो हमारी बुद्धि को खराब करता है। ये पिताजी के वचन हैं। अतः सात संगत जी, समय रहते हुए हम सोचें, समझें और मालिक की खुशियाँ प्राप्त करें और गुरु के हक में दो बातें बोलें, तभी तो हम प्रेमी कहलाने के हकदार हैं, वरना तो हमसे तो आम आदमी भी आगे है। धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।